Hello friends, I am Piyush and आज की इस वीडियो में मैं आपको Class 10th Hindi का बहुत ही महत्वपूर्ण पर्यायवाची शब्द बताने वाला हूं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में हर बार आते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला देखिए जो पर्यायवाची शब्द आपके 2022 के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वह है कमल। देखिए जो कमल है ये काफ़ी बार आ चुका है आपके 2011, 12, 13, 14, 15 और 16 में नहीं आया, उसके बाद 17, 18, 19, 20 इतने में ये आ चुका है। तो देखते हैं हम ये कमल, देखिए इसका हो जाएगा पर्यायवाची शब्द कमल का हो जाएगा वारिज, सबसे पहला है वारिज, उसके बाद है सरोज, फिर है नीरज। तो देखिए यहाँ पर ये होगा कमल का पर्यायवाची शब्द। उसके बाद दूसरा जो इम्पोर्टेंट है वह है अमृत का, ये भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इस बार आ भी सकता है। तो देखिए अमृत, आपको मैं जितना बता रहा हूँ बस आप इतना ही तैयार कर लीजिएगा। अमृत का हो जाएगा सबसे पहले तो पीयूष, ये अमृत का होगा पीयूष, और इसका हो जाएगा सुधा और अमीय। तो ये हो जाएगा अमृत का। उसके बाद देखिए जो इम्पोर्टेंट आता है, उसके बाद देखिए जो इम्पोर्टेंट है वह है अग्नि का, अग्नि। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, अग्नि जो आग होती है। तो इसका देखिए अग्नि का हो जाएगा, क्या होगा अग्नि का, काफ़ी सारी होंगे, तो जिनमें से एक तो आग ही है, तो हम लिख देते हैं आग, और है एक ज्वाला, और है अनल। उसके बाद देखिए यहाँ पर चौथा, जो चौथा है जो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वह है आँख। और उसके बाद फिर देखते हैं आकाश का। चलिए पहले आकाश का ही देख लेते हैं। आकाश का हो जाएगा आसमान, ये सब इसके पर्यायवाची बता रहा हूँ आपको, आसमान, अंबर और नभ। और इसके बाद देखते हैं जो और इम्पोर्टेंट है वह है आँख का। देखिए आँख का भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट, जो आपके नेत्र हैं, आइज़ हैं आपकी, इसका सबसे पहला तो हो जाएगा नेत्र, और होगा नयन, और है लोचन। तो अब देखिए इसके बाद जो है छठवां, जो कि काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो देखिए छठवां हमारा आ जाएगा। और बता दूं वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, और Class 10th में है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, यहाँ पर आपको डेली वीडियोस, इंपॉर्टेंट वीडियोस मिलती रहेंगी। तो अब जो है हमारा वो है घर का। देखिए घर जो होता है आपका, जो हाउस है, होम है, तो देखिए घर का हो जाएगा आलय होगा सबसे पहला तो आलय, उसके बाद भवन, और गृह। मतलब पर्यायवाची ऐसी चीज़ है कि आप किसी भी चीज़ को किसने किस किस नाम से पुकार सकते हैं, किस नाम से आप पुकारेंगे। तो देखिए यहाँ पर अब है सातवां, देखिए सातवां है फूल, जो फ्लावर होता है ना, तो देखिए फूल होगा पुष्प, सुमन, ये पुष्प, और होगा सुमन और कुसुम, तो ये हो जाएगा फूल का। उसके बाद देखिए आठवां, आठवां देखते हैं दोस्तों। देखिए आठवां है बादल। देखिए बादल का हो जाएगा जलद नीरद, जलद नीरद मेघ। मैं यहाँ पर तीन तीन लिख रहा हूँ, बट आपको सिर्फ दो ही लिखने रहेंगे, बट मैं आपको आपके लिए यहाँ पर एक एक्स्ट्रा में लिख दे रहा हूँ ताकि आपको पता रहे ना। तो देखिए इसके बाद जो है नौवां जो इम्पोर्टेंट पर्यायवाची है वह है हाथी, एलिफेंट। तो देखिए हाथी का होता है कुंजर, कुंजर होता है हाथी का, और होता है मतंग, और होता है हस्ती। तो ये होते हैं हाथी के। उसके बाद देखते हैं यहाँ पर दसवां, जो कि काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हुआ है, सूरज, जो सन है। तो देखिए सूरज जो है इसका होता है भास्कर और भानु, और क्या होता है सूरज का, और भी कुछ होता है ना, रवि होता है, दिवाकर होता है, प्रभाकर, तो ऐसे लिख सकते हैं। बाकी आदित्य, दिनेश, दिनकर, काफ़ी सारे नाम हैं, मैं यहाँ पर सिर्फ तीन लिख रहा हूँ। तो देखिए स्टूडेंट्स, मैंने आपको यहाँ पर दस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट Paryayvachi shabd बता दिए हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। तो ये सभी आप तैयार कर लीजिएगा। बाकी और वीडियोस जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। एंड Instagram पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी, दिया हुआ है, वहां पर आप मुझे मैसेज कर सकते हैं अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो। तो बस स्टूडेंट्स आज की वीडियो में इतना ही। अब मिलेंगे हम आपको और किसी नेक्स्ट वीडियो में। और बता दें आपको Hindi, English, math, science, social science, art, Sanskrit सभी सब्जेक्ट की तैयारी आपको इस चैनल पर डेली मिलती रहेंगी।